नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम DBSE BOARD के कक्षा दसवीं के मिड टर्म के पेपर के पैटर्न के बारे में बात करने वाले हैं। कल आपकी रेडीनेस की परीक्षाएँ हैं और कक्षा दसवीं के लिए DBSE BOARD के अंदर जो रेडीनेस परीक्षाएँ हैं वो काफ़ी दिनों से हो रही हैं। लगभग आपके सारे पेपर्स के रेडीनेस पेपर हो चुके हैं और आपको कॉन्फिडेंस भी आ गया है कि किस तरीके का पेपर आता है। कल hindi की परीक्षा है और उसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। hindi का पेपर कैसा आने वाला है, कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे, इन सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। रेडीनेस पेपर का एक और फ़ायदा है, क्योंकि वैसे तो हम पढ़ते ही रहते हैं, कुछ ना कुछ हम रिवीजन करते रहते हैं। जैसे ही हमारा सिलेबस ख़त्म हो जाता है हम अपने फाइनल पेपर की तैयारी में जुट जाते हैं। लेकिन जब हमारा रेडीनेस पेपर हो रहा है या क्लास में, आपके दिमाग में एक पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि पेपर कैसे आने वाला है, कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे गए हैं, पेपर का लेवल कैसा है, मुश्किल है, आसान है। रेडीनेस पेपर में आपके पेपर का जो लेवल है उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेवल ही फाइनल में आ सकता है, यानी कि इससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी तैयारी कितनी है और कितनी तैयारी आपको और करनी है। तो आपके पास ज़्यादा समय नहीं है। बारह तारीख को आपके रेडीनेस पेपर ख़त्म हो रहे हैं और पच्चीस से आपके फाइनल पेपर शुरू हो रहे हैं। फाइनल पेपर की डेट शीट अभी नहीं आई है, लेकिन पंद्रह के आसपास आने की पूरी संभावना है। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पेपर का जो ब्लू प्रिंट है। पिछले तीन सालों से DBSE BOARD के कक्षा दस के पेपर हो रहे हैं और तीन सालों में जो पेपर का hindi का जो पैटर्न है मैंने चैनल पे भी डाला हुआ है, आप देखना चाहे देख सकते हैं। इस बार थोड़ा सा बदलाव किया गया है। पिछले सालों के पेपर में और इस साल के पेपर में थोड़ा सा बदलाव किया गया है। तो पिछले साल जो पेपर होते थे उसमें आपके चार खंड आते थे, सेक्शन में डिवाइड किया हुआ था, और इस बार भी आपके चार खंड ही हैं। तो खंड एक जो आपका है वो आप याद कीजिए, क्योंकि नौवीं कक्षा के पेपर आप दे चुके हैं। तो कक्षा दसवीं के लिए डीबीएसई का पैटर्न नया नहीं है, आपको एक कॉन्फिडेंस है कि किस तरीके का पेपर आता है। और आप सभी जानते हैं कि पेपर बुकलेट फॉर्म में आता है, वहीं पर आपके प्रश्न होते हैं और वहीं पर जगह दी गई होती है, वहीं पर आपको उत्तर लिखने होते हैं। तो इस बार रेडीनेस में जो आपका पेपर आने वाला है वो question paper अलग होगा, आंसर शीट अलग होगी, लेकिन फाइनल पेपर में आपकी बुकलेट ही आएगी। तो पहला जो खंड है आप अच्छे से जानते हैं, नौवीं कक्षा को अगर दिमाग में रखेंगे तो दो आपके अपठित गद्यांश आते थे, लेकिन इस बार एक अपठित गद्यांश आएगा। अपठित गद्यांश यानी कि अनसीन पैसेज, और ये जो अपठित गद्यांश है इसके लिए आपको खास तैयारी करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसका कोई सिलेबस नहीं है। लेकिन पहले खंड में सबसे पहले आपका एक अपठित गद्यांश आने वाला है और अपठित जो गद्यांश है उसमें आपकी रीडिंग स्किल है वो एसेस की जाएगी। रीडिंग स्किल यानी कि कहीं से भी हिंदी में लिखा हुआ कोई भी कंटेंट आपको दिया जाता है तो वो आप अपने हिसाब से ऑन द स्पॉट पढ़कर कितना समझ पाते हैं और वहाँ से पूछे गए प्रश्नों के उत्तर कितने प्रभावशाली तरीके से दे पाते हैं। तो यहाँ पर जो एक अपठित गद्यांश आएगा उसमें पांच प्रश्न पूछे जाएंगे और पांच जो प्रश्न हैं उसमें से भी आपका तीन जो प्रश्न है वो एमसीक्यू बेस्ड होंगे, यानी कि पहले से लेके तीसरा जो प्रश्न है वो आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा और एमसीक्यू को हम DBSE BOARD में एसआरटी बोलते हैं। एसआरटी यानी कि सिलेक्टिव रिस्पॉन्स टाइप। चार आपके ऑप्शन होंगे, चारों में से एक आपको सिलेक्ट करना है। चौथा और जो पांचवा प्रश्न है अपठित गद्यांश का, वो आपका सीआरटी होगा। सीआरटी यानी कि कंस्ट्रक्टिव रिस्पॉन्स टाइप। आपने उसका उत्तर लिखना है और 30 से 40 शब्दों में आपने उत्तर लिखना है। तो ये आपका पहला गद्यांश है जिसमें से पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। इसी तरीके से दूसरा आपका अपठित काव्यांश आएगा। अपठित काव्यांश, इसको आप पद्यांश भी कह सकते हैं और ये कविता की पंक्तियां आएंगी, कहीं से भी आएंगी जो आपने नहीं पढ़ी हैं, एक ही काव्यांश आएगा। और यहाँ पर जो प्रश्न है वो भी इसी तरीके से पूछे जाएंगे, यानी कि प्रश्न छः से लेके दस जो आपके हैं वो अपठित पद्यांश से होने वाले हैं। गद्यांश की अपेक्षा में, गद्यांश की तुलना में पद्यांश थोड़ा सा मुश्किल मानते हैं क्योंकि कविताओं को थोड़ा गहराई से समझा जाता है, तो इसमें आपको ध्यान से समझना है कि कविता में क्या कहने का प्रयास किया है। तो यहाँ पर सिक्स सेवन एट यानी कि तीन जो प्रश्न है सेम एमसीक्यू बेस्ड होंगे और ये आपके एसआरटी होंगे, यानी कि चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन आपने सेलेक्ट करना है। और नौवां और दसवां जो प्रश्न है वो बिल्कुल वैसे ही सीआरटी होगा, चालीस से पचास शब्दों में इनके उत्तर आपको लिखने हैं। तो ये पहला खंड है जिसमें से कुल आपके दस प्रश्न पूछे जाएंगे। पिछले साल क्या होता था, पिछले साल आपके पहले खंड से पंद्रह प्रश्न पूछे जाते थे, दो अपठित गद्यांश होते थे, पाँच पाँच के हिसाब से दस प्रश्न यहाँ से बनते थे और एक आपका अपठित पद्यांश होता था। तो इस बार ये बदलाव किया गया है, एक ही अपठित गद्यांश आएगा और एक ही अपठित पद्यांश आएगा। खंड एक के लिए आपका कोई विशेष पाठ्यक्रम नहीं है, आपकी जितनी समझ है, आप जितना अच्छे तरीके से हिंदी को जानते हैं तो ऑन द स्पॉट आपको पढ़ना है, समझना है और इनके उत्तर देने हैं। आइए दूसरे खंड के बारे में बातचीत कर लेते हैं। तो दूसरा जो खंड है इस बार पहले ग्रामर से संबंधित आता था, व्याकरण से संबंधित आता था, लेकिन इस बार थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है, जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ। खंड दो पहले पाठ्य पुस्तक से पूछा जाएगा। खंड दो जो भी इकाई आपने पढ़ी है तो आपने कुल तीन इकाई पढ़ी है और तीन में छः पाठ आपने पढ़े हैं, जिसमें तीन कविताएं हैं और तीन आपके पाठ हैं। अगर मैं पाठों की और कविताओं की बात करूं तो कविताओं में एक वृक्ष की हत्या, सफ़ेद रात और साथ में अट नहीं रही है, ये तीन कविताएं हैं। और पाठों में आप सभी जानते हैं भारतवर्षोन्नति कैसे हो सकती है, साना साना हाथ जोड़ी और बाल गोविंद भगत। तो यहाँ से कुल आपके छः प्रश्न पूछे जाएंगे। तो एक से दस प्रश्न आपके पूछे जा चुके हैं। तो जो प्रश्न संख्या आपकी है ग्यारह से सोलह, ये आपकी पाठ्य पुस्तक के जो पाठ है वहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें से भी ग्यारह से लेकर पंद्रह तक जो हैं उनके उत्तर आपने शॉर्ट आंसर टाइप लिखने हैं, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे और इनकी शब्द सीमा होगी चालीस से पचास शब्द। और ये जो प्रश्न है ये अनिवार्य होंगे, यानी कि कंपलसरी हैं, इनमें कोई विकल्प नहीं होता है। जो प्रश्न है वही आपने पढ़ना है और उसका उत्तर देना है। यानी कि जितने भी छह पाठ आपके पाठ्यक्रम में शामिल किए गए हैं उनको अच्छे से पढ़ना है, वहाँ से हर एक पाठ में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रश्न संख्या सिक्सटीन जो है, सोलहवां जो प्रश्न है वो इसी साल दिया गया है। पिछले साल तक जो पेपर होते थे उसमें पाठ्य पुस्तक से सिर्फ पाँच ही प्रश्न पूछे जाते थे, तो ऐसा होता था छह पाठ होते थे, पांच प्रश्न पूछे जाते थे, तो एक पाठ से प्रश्न छूट जाता था। तो इस बार जो आपका सोलहवां प्रश्न होगा वो लॉन्ग आंसर टाइप आएगा, यानी कि उसका उत्तर आपने लॉन्ग आंसर टाइप आएगा, यानी कि उसका उत्तर आपने सौ से एक सौ बीस शब्दों में देना है। और इसमें आपको चॉइस दी जाएगी, यानी कि आपके दो प्रश्न पूछे जाएंगे और दोनों में से जो आपको अच्छे से आता है अथवा करके आपके दो ऑप्शन होंगे और दोनों में से जो आपको अच्छे से आता है वो करना है। तो ये ये पाठ्य पुस्तक का आपका दूसरा खंड है, यहाँ से छह प्रश्न पूछे जाएंगे और इस तरीके से आपको अपनी तैयारी करनी है। आइए आगे बढ़ जाते हैं। तीसरा जो खंड है वो व्याकरण से शामिल किया गया है, क्योंकि पिछले साल तक आपकी व्याकरण पहले आती थी और पाठ्यपुस्तक के प्रश्न बाद में पूछे जाते थे। तो ये आपका खंड तीन है और व्याकरण में ये आपका खंड तीन है और यहाँ से कुल दस प्रश्न पूछे जाएंगे, यानी कि प्रश्न संख्या आपकी कहाँ से शुरू हो जाएगी, सेवनटीन से। सेवनटीन से लेके ट्वेंटी सिक्स तक आपके कुल दस प्रश्न हो जाते हैं जो व्याकरण से संबंधित है। और इसमें पांच जो प्रश्न हैं, यानी कि और यहाँ से पांच जो प्रश्न हैं वो एमसीक्यू बेस्ड होंगे और जो बाकी के पांच प्रश्न हैं वो सीआरटी यानी कि रिटर्न में उत्तर आपको देने हैं। तो यहाँ पर जो सिलेबस है उसकी भी बातचीत कर लेते हैं। आइए व्याकरण के सिलेबस की बात कर लेते हैं, कौन-कौन से टॉपिक से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले आपको तत्सम और तद्भव का अभ्यास करना है। यहाँ से लगभग दो सवाल पूछे जा सकते हैं। तत्सम तद्भव किसे कहते हैं, इनमें क्या अंतर होता है, या फिर बहुत सारे तत्सम तद्भव शब्द मिलाकर दे दिए जाएंगे, उनमें अलग-अलग करके आपको छांटना है, या एमसीक्यू दे दिया जाएगा, बहुत सारे तत्सम शब्द है, बीच में एक तद्भव होगा कि कौन सा तत्सम नहीं है या कौन सा तद्भव नहीं है। उपसर्ग और प्रत्यय जो आपने नौवीं कक्षा में भी पढ़े थे, तो उपसर्ग और जो प्रत्यय हैं यहाँ से भी सवाल पूछे जाएंगे, लगभग दो सवाल पूछे जा सकते हैं, तो इनका भी आपको अभ्यास करना है।
उसके बाद अगर आगे मुहावरों से प्रश्न पूछे जाएंगे, हो सकता है एक से दो सवाल मुहावरों से पूछे जाएं, मुहावरे, और साथ में आपने मुहावरे से भी प्रश्न पूछे जाएंगे। हो सकता है एक प्रश्न पूछा जाए या दो पूछ लिए जाएं, या मुहावरे किसे कहते हैं, किसी भी तरीके से घुमा फिरा कर प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाद आपका रस है इकाई तीन में और वाच्य परिवर्तन। वाच्य परिवर्तन पिछले साल तक शामिल नहीं किया गया था क्योंकि समय कम होता था, सिलेबस पूरा नहीं होता था, लेकिन इस बार आपकी जो कक्षाएं हैं सही समय पर शुरू हो गई थी, तो वाच्य परिवर्तन से भी यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये आपके कुल टॉपिक हैं और इन्हीं टॉपिक में से आपके कुल दस प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें से पाँच एमसीक्यू होंगे और पाँच सीआरटी। सीआरटी में आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, सीधी परिभाषाएं पूछी जाएंगी, जैसे पूछ लिया जाएगा रस किसे कहते हैं, उदाहरण की सहायता से स्पष्ट कीजिए, रस के कितने अंग होते हैं, या स्थायी भाव या विभाव में क्या अंतर है, स्थायी भाव या संचारी भाव में क्या अंतर है, या रौद्र रस किसे कहते हैं, या कोई भी पंक्तियां, काव्य की पंक्तियां दे दी जाएंगी, इसमें रस की पहचान कीजिए, वाच्य परिवर्तन किसे कहते हैं, वाच्य परिवर्तन के कितने भेद होते हैं, कर्म वाच्य, कर्तृवाच्य, भाववाच्य किसे कहते हैं, या बहुत सारे वाक्य दे दिए जाएंगे और उसमें पहचान करने के लिए पूछा जाएगा। उपसर्ग और प्रत्यय क्या होते हैं, इनकी परिभाषाएं क्या हैं, अंतर क्या है, इस तरीके से भी सवाल पूछे जा सकते हैं। तो आपने दस प्रश्नों के लिए तैयारी करनी है। इसमें जितने भी टॉपिक दिए गए हैं इनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा और यहीं से आपके सवाल बन जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको अभ्यास करने की आवश्यकता है। तो ये आपका खंड तीन था और यहाँ तक आपके कुल सत्रह से छब्बीस यानी कि कुल छब्बीस प्रश्न बन जाते हैं। आगे आपका अंतिम खंड है और ये खंड है आपका चार। खंड चार आपका रचनात्मक लेखन है। रचनात्मक लेखन में कौन कौन से टॉपिक हैं आप याद कीजिए। रचनात्मक लेखन से आपके तीन ही प्रश्न पूछे जाएंगे और ये जो ये तीन प्रश्न कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे। संवाद लेखन आपने पढ़ा है, कौन कौन से टॉपिक है बात कर लेते हैं। संवाद लेखन के बाद आपका विज्ञापन लेखन है, विज्ञापन हो गया। विज्ञापन के बाद रेखा चित्र है, रेखा चित्र लेखन है, नौवीं कक्षा में भी आपने पढ़ा था। इसके बाद यात्रा वृत्तांत है, यात्रा वृत्तांत लेखन है, साना साना हाथ जोड़ी पाठ यात्रा वृत्तांत की फॉर्म में है और आपने पढ़ा होगा कैसे लिखा जाता है। इसके बाद आपका समीक्षा लेखन है, समीक्षा लेखन है। तो यहाँ पर जो आपके टॉपिक दिए गए हैं इनमें रैंडम सिलेक्शन किया जाएगा और जो प्रश्न आपके दो हैं, प्रश्न आपका हो गया सत्ताईस और अट्ठाईस, तो यहाँ पर आपको चॉइस दी जाएगी। मान लीजिए संवाद लेखन और विज्ञापन के बीच में अथवा करके दिया जाएगा तो दोनों में से एक आपको करना है, या संवाद यात्रा वृत्तांत में चॉइस दे दी जाएगी, या रेखा चित्र विज्ञापन में, तो रैंडम सिलेक्शन किया जाएगा, दो दो की पेयरिंग की जाएगी। समीक्षा लेखन में आपको थोड़ी दिक्कत होती है तो समीक्षा लेखन में जो प्रश्न पूछा जाएगा वो साधारण तरीके से पूछा जाएगा। समीक्षा लेखन का जो प्रश्न है वो कुछ इस तरीके से पूछा जा सकता है कि आप अपनी मनपसंद पुस्तक की समीक्षा कीजिए, या फिर आपने कोई फिल्म देखी है उसकी समीक्षा कीजिए, क्योंकि बोर्ड की तरफ से आपको कोई फिल्म या पुस्तक का नाम नहीं दिया जा सकता, क्योंकि ज़रूरी नहीं जो वो नाम देंगे वो आपने देखी है या पढ़ी है। तो समीक्षा लेखन मेरे हिसाब से अगर आप छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि दोनों प्रश्न में क्या है, इंटरनल चॉइस है, तो चॉइस में दूसरा जो ऑप्शन आएगा वहाँ से भी आप कर सकते हैं। अगर आप सभी टॉपिक तैयार करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आपको परेशान नहीं होना है। संवाद लेखन आप अच्छे से जानते हैं कि दो लोगों के बीच में सिचुएशन दी जाएगी और उनका संवाद लिखना है, तो संवाद लेखन डायलॉग फॉर्म में आप लिखते हैं, जो भी व्यक्ति बोल रहा है उसका नाम लिख के उसके आगे उसका डायलॉग लिखते हैं। संवाद लेखन का पैटर्न आपको फॉलो करना है। रीढ़ की हड्डी कक्षा नौवीं में आपने पढ़ा था, तो किस तरीके से हर एक पात्र का नाम लिखकर उसके आगे उसके डायलॉग्स थे। विज्ञापन लेखन भी आप पढ़ चुके हैं, अच्छे से आप इसे आकर्षक बनाएंगे और किस तरीके से प्रभावशाली तरीके से लिखेंगे। विज्ञापन लेखन के लिए आप कुछ कलर्स भी लेकर जा सकते हैं, इसको आकर्षक बनाने के लिए आप इसमें रंग भी भर सकते हैं। रेखा चित्र लेखन में आपको कोई व्यक्ति दिया जाएगा, कोई सिचुएशन दी जाएगी कि किसके बारे में आपने रेखा चित्र लिखना है। और यात्रा वृत्तांत में आपसे पूछा जा सकता है कि आपकी किसी यात्रा या गांव की किसी यात्रा या पहाड़ की किसी यात्रा या आपकी मनपसंद यात्रा या आपकी यादगार यात्रा या आपने किस यात्रा से क्या कुछ सीखा, किसी भी सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको प्रश्न बनाकर दिया जा सकता है। और जो अंतिम प्रश्न है, यानी कि कुल आपके उनतीस प्रश्न आने वाले हैं, तो अंतिम जो प्रश्न है वो सिर्फ और सिर्फ निबंध लेखन से आएगा। निबंध लेखन, तो यहाँ पर भी चॉइस होगी आपके पास। निबंध लेखन में आपके पास दो ऑप्शन होंगे, अथवा करके दिया जाएगा और दोनों में से जो आपको बेस्ट लग रहा है उसके हिसाब से आप यहाँ पर निबंध लिखेंगे। निबंध लेखन में आपको संकेत बिंदु भी दिए जाएंगे, तो जो संकेत बिंदु दिए जाते हैं उनको आप हेडिंग बनाकर उनको विस्तार से उसकी व्याख्या कर सकते हैं। तो ये आपका खंड चार है, रचनात्मक लेखन से संबंधित है और ये जो प्रश्न है सारे लॉन्ग आंसर टाइप है, यानी कि जो आपका संवाद लेखन, विज्ञापन, रेखाचित्र, यात्रा वृत्तांत, समीक्षा लेखन, ये जो प्रश्न दो पूछे जाएंगे ये सौ से डेढ़ सौ शब्दों की शब्द सीमा में, यानी कि विस्तार से आपने इनका उत्तर लिखना है। और जो बाकी आपका उनतीसवां जो प्रश्न है वो आपका है डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों की सीमा में। तो इस तरीके से पूरा पेपर का पैटर्न है। ये पूरा पेपर का पैटर्न है, यानी कि कुल आपके 29 प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। कहाँ कहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे ये आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए और इसके हिसाब से आप तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर आप एक सैम्पल पेपर देख सकते हैं, व्याकरण से किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, क्योंकि अपठित गद्यांश, पद्यांश, पाठ्यपुस्तक और जो आपका रचनात्मक लेखन है वहाँ से तो सीधे प्रश्न बन जाते हैं। तो व्याकरण में कुल दस प्रश्न पूछे जाते हैं और पांच जो प्रश्न है वो एमसीक्यू बेस्ड होते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, संस्कृत भाषा के वे शब्द जो बिना किसी परिवर्तन के सीधे हिंदी भाषा में आते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, तत्सम, और जो परिवर्तन के बाद आते हैं उनको हम क्या कहते हैं, तद्भव। तो इस तरीके से आपके चार ऑप्शन होंगे, चारों में से एक आपको सिलेक्ट करना है।
निम्नलिखित में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो तत्सम तद्भव आपको अच्छे से तैयार करने हैं। तो यहाँ से देखो दो सवाल पूछ लिए गए हैं। तो तत्सम का चयन करना है, यानी कि जो संस्कृत के शब्द है बिना किसी परिवर्तन के प्रयोग किए जाते हैं। तो ये तीनों जो शब्द हैं ये आपके क्या हैं, ये तद्भव हैं, ये हिंदी भाषा में परिवर्तन के बाद आते हैं। लेकिन जो आपका भक्त है, ये जो शब्द है ये आपका क्या है, तत्सम। और भक्त को हिंदी में क्या कहते हैं, भगत कहते हैं। तद्भव क्या होगा, भगत। तो इस तरीके से आपके व्याकरण से प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आपको स्पष्ट होना चाहिए। यहाँ पर तद्भव शब्द के बारे में पूछा गया है, तो ओष्ठ, कटु और कार्य, ये सभी आपके क्या हैं, ओष्ठ, कटु और कार्य, ये सभी तत्सम हैं, संस्कृत से आए हैं। और जो आपका पंछी है, पंछी आपका क्या है, तद्भव है, और तद्भव ही पूछा गया है। तो पंछी का तत्सम क्या होता है, पक्षी होता है। आगे आप देख सकते हैं रस से संबंधित प्रश्न पूछ लिया गया है, तो कुछ पंक्तियां दी जाएंगी और वहां से आपको पहचान करके बताना है कौन सा रस है। सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु समसो रिपु मोरा। यहाँ पर सीता स्वयंवर में राम के द्वारा शिव जी का धनुष तोड़ दिया गया था। और ये जो पाठ है एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक में कक्षा दसवीं में हिंदी कोर्स अ में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद के नाम से है। तो वहाँ पर क्रोध के भाव हैं, गुस्से के भाव हैं, और जहाँ पर क्रोध और गुस्से के भाव होते हैं वहाँ पर क्या होता है, रौद्र रस। आगे आप देख सकते हैं उपसर्ग और प्रत्यय से प्रश्न पूछ लिया गया है। तो एमसीक्यू पाँच आएंगे, तो पाँच किस हिसाब से पूछे जाएंगे वो आपको देखना है। तो आ प्रत्यय से बना शब्द है, तो देखो मेला जो है वो आ प्रत्यय से बना है, बाकी जो है वो ना प्रत्यय से बने हैं। इन तीनों में आपके क्या है, आना में आ धातु है और ना, पढ़ना में पढ़ धातु है और ना, और साथ में गिरना में गिर धातु है और ना। तो ये आपके ना प्रत्यय से बने हैं और मेला आपका बना है मेल, मेल मूल शब्द है और आ लगाने से क्या बन गया है, मेला। तो इस तरीके से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। ये पांच हो गए हैं एमसीक्यू के आधार पर, और यहाँ पर ये आपने चालीस से पचास शब्दों में इनके उत्तर लिख कर देने हैं। तो श्रृंगार रस को रस श्रृंगार रस को रसराज क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसे रसों का राजा कहा जाता है। इसका जो स्थायी भाव है वो रति है, प्रेम का भाव है, और प्रेम पूरी सृष्टि में व्यापक है। तो इस आधार पर इसे स्पष्ट कर सकते हैं। इसका एक उदाहरण भी आप दे सकते हैं। हास्य रस का लक्षण यानी कि परिभाषा बतानी है और उदाहरण आपको बताना है। तो हर एक रस की परिभाषा और साथ में एक एक उदाहरण आप याद कर लें, क्योंकि सीधे प्रश्न पूछे जाते हैं और उदाहरण में सिर्फ आपने कविता की पंक्तियाँ बतानी है, आपने अपनी तरफ से कोई वाक्य नहीं लिखना है, क्योंकि जो रस होता है वो काव्य की आत्मा होता है। सिर्फ कविताओं में जो काव्य होता है वहीं पर रस होता है। उपसर्ग और प्रत्यय में उदाहरण सहित अंतर स्पष्ट कीजिए, सीधी परिभाषा पूछ ली गई है। तो उपसर्ग किसे कहते हैं, प्रत्यय किसे कहते हैं, दो दो उदाहरण दे सकते हैं आप इनके।
आगे तद्भव शब्दों के तत्सम रूप आपको लिखने हैं, तो ये तद्भव हैं। आग को हम क्या कहते हैं संस्कृत में? अग्नि कहते हैं। दही को हम दधि कहते हैं। हाथ को हम हस्त कहते हैं, तो इस तरीके से भी लिखने के लिए आ सकता है। और कान को हम कर्ण कहते हैं। तो किसी भी तरीके से घुमा फिरा के प्रश्न पूछा जा सकता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक शब्द दिया गया है और इसमें प्रत्यय और मूल शब्द को पृथक यानी कि अलग करना है। तो अनुकरणीय में क्या है? अनुकरण आपका मूल शब्द है, अनुकरण, और पीछे आप मात्रा देख सकते हैं, बड़ी की मात्रा है। पीछे आप मात्रा देख सकते हैं, बड़ी की मात्रा है, तो बड़ी ई और ये ये आपका क्या है? प्रत्यय है। तो इस तरीके से सवाल पूछे गए हैं। यहाँ पर आपका एक टॉपिक छूट गया है, मुहावरे, इस पर आपको अच्छे से तैयार करना है, वहाँ से एक सवाल पूछा जा सकता है और वाच्य परिवर्तन से भी सवाल पूछा जाएगा। तो जो टॉपिक मैंने आपको अभी बताए हैं वो सारे एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा मुश्किल पेपर नहीं आता है। तो यहाँ पर दस प्रश्न बन जाते हैं व्याकरण के, बाकी प्रश्नों को आप अच्छे से हल कर सकते हैं। आशा करती हूँ आपको पेपर का पैटर्न समझ में आया होगा, क्या बदलाव किए गए हैं, कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, कुल उनतीस प्रश्न पूछे जाएंगे, कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे, ये सारी बातें हमने यहाँ पर की हैं। तो आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। बाकी कल का पेपर आप जब देखेंगे तो मेरी बातों को मैच करके देख सकते हैं और कल का जो पेपर है वो आपकी मदद करेगा फाइनल पेपर की तैयारी के लिए। कल के पेपर में आप अपनी जांच कर सकते हैं कि आपको कितना आता है और कितना नहीं आता है, पेपर आपको कैसा लगता है, उसके बाद की तैयारी आप उसके हिसाब से कर सकते हैं। तो कल के पेपर के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपको परेशान नहीं होना है, रिलैक्स होके आपको परेशान नहीं होना है, रिलैक्स रहना है, क्योंकि एक एक दिन की भी छुट्टी आपको नहीं मिल रही है। तो आज आप पेपर देकर आएंगे तो शाम का ही समय है, तो शाम के समय में जितना आप रिवाइज कर सकते हैं उस हिसाब से आप रिवाइज कीजिए। व्याकरण की थोड़ी प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। अपठित गद्यांश पद्यांश में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। पाठ्य पुस्तक के पाठ आपने पढ़े ही हैं तो आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको विषय वस्तु समझ में आ जाएगी और साथ में रचनात्मक लेखन में भी ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। केवल व्याकरण के टॉपिक है, उनको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो कल की परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। अपना ध्यान रखिए, अच्छे से खाना पीना खाइए, अच्छे से रिवीजन कीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर प्रैक्टिस करते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।